इस आज की इस video में मैं आपको बताने वाला हूं कि जो Private Account होता है Instagram पे, उसकी dp अगर आपको देखनी है तो आप कैसे देख सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए एक Private Account है, मेरा ही अकाउंट है ये, इसे मैंने प्राइवेट कर रखा है और मैं दूसरे अकाउंट से इसे देख रहा हूँ। तो ये अकाउंट जो प्राइवेट है, इसके अगर हम लोग dp देखना चाहें तो हम लोग नहीं देख सकते हैं जब तक कि हम लोग इसे फॉलो नहीं कर लेते हैं, ठीक है। और तब भी हम लोगों को dp देखने में दिक्कत होती ही है। तो Private Account की अगर dp देखनी है आपको तो सिंपली आपको करना क्या है, आपको वो अकाउंट ओपन कर लेना है, ठीक है। आपको सर्च में जाना है Instagram ओपन करके, उसके बाद जिस भी, अ, अकाउंट की आप dp देखना चाहते हो उनका अकाउंट आपको ओपन करना है और यहाँ पर थ्री डॉट्स जो साइड में आपको राइट साइड में सबसे ऊपर देखने के लिए मिलती हैं उस पर आपको क्लिक करके यहाँ पे कॉपी प्रोफाइल यूआरएल कर लेना है। अब प्रोफाइल यूआरएल आप जैसे ही कॉपी करते हो लिंक कॉपी दिखाएगा। उसके बाद आपको जाना है गूगल पर और गूगल पे आपको सर्च करना है Instagram private account DP viewer, ठीक है। ये आपको सर्च कर देना है। अगर आपको कोई दिक्कत हो तो मैं, अ, इसका जो लिंक है वेबसाइट का उसको मैं आपको डिस्क्रिप्शन में भी प्रोवाइड करवा दूंगा। तो इसको जैसे ही आप सर्च करोगे यहाँ पे how to techies dot com करके आ रहा है, तो इस वेबसाइट पे आपको चले जाना है। उसके बाद आपको यहाँ पे करना क्या है, आपको यहाँ पे इंटर, अ, Instagram प्रोफाइल यूआरएल, तो आपको क्या करना है, यहाँ पे पेस्ट कर देना है, ठीक है। उसके बाद आपको download पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप download पे क्लिक करोगे यहाँ पे आपको एक चीज़ वेरीफाई करनी होगी जो कि है I am not a robot. उसके बाद आपका जो dp है वो ओपन हो जाएगा। यहाँ पे देखिए dp जो है ओपन हो गया, बहुत क्लियर नहीं है, लेकिन जब आप नीचे की तरफ जाओगे तो यहाँ पे आपको दो ऑप्शन मिल जाता है, व्यू या फिर download. तो व्यू पे आप जैसे ही क्लिक करोगे यहाँ पे देखिए जो dp मेरी, अ, उस वाले अकाउंट पे लगी हुई है, Private Account पे, वो dp यहाँ पे यही लगी हुई है, ये यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल जाती है। अब यहाँ से चाहो तो आप इसे स्क्रीनशॉट ले सकते हो या फिर आप बैक जाओ और यहाँ पे download का ऑप्शन मिलता है, download पे आप क्लिक कर दो, ठीक है। ऐड आपको दिखेगा, आपको इसे कट कर देना है। उसके बाद आपकी फाइल जो है वो download हो जाएगी, आप ओपन करके देख सकते हो। यहाँ पे जो मैक्सिमम क्वालिटी है, जिस क्वालिटी में dp जो है वो अपलोड हुई है ten eighty into ten eighty pixels में, वो आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल जाएगा। तो ये एक सीधा और स-, सिंपल सा तरीका है जिससे कि आप Private Account की dp को download या फिर कर सकते हो या फिर उसे देख सकते हो, ठीक है। अब आप इसका गलत फ़ायदा बिल्कुल भी मत उठाइएगा, ठीक है। ये केवल, आ, इन्फॉर्मेशन के लिए मैंने ये वीडियो बताया है, ठीक है। इसका गलत यूज़ बिल्कुल भी आपको नहीं करना है। तो उम्मीद करता हूँ आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट video में, ठीक है।